Good morning everyone. Last time हमने एक्सेल का TODAY Function हमने यूज़ किया था करंट टाइम को जनरेट करने के लिए। तो आ, हम अभी देखेंगे कि हमारा जो TODAY Function TODAY Function जो कि कैटेगराइज किया है गया है एक्सेल की डेट एंड टाइम फंक्शंस में, जो हम यानी TODAY Function हम किस लिए यूज़ करते हैं, करंट डेट को चेक करने के लिए, सिर्फ डेट ही को यानी चेक करने के लिए हम यानी करंट TODAY Function को हम यूज़ करते हैं। और TODAY Function जो कि कंटिन्यूसली चेंज भी होता है, जब आप यानी उस वर्कशीट पे, उस वर्कबुक को नेक्स्ट किसी यानी जो आप नेक्स्ट डे में आप जो आज का जो टॉपिक आप कल खोलेंगे तो उसके हिसाब से यानी क्या होता है, टाइम सॉरी डेट क्या होता है, चेंज होता है। तो जो TODAY Function है वो यानी हम किस लिए यूज़ करते हैं, जो करंट डेट को गेट करने के लिए। तो उसका पर्पस भी क्या है, get the current date, current date को गेट करने के लिए। Valid Excel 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 date यानी एक्सेल्स में जो आपका वैलिड डेट है वो यानी क्या करते हैं, गेट करते हैं। ये इसका क्या है, सिंटेक्स है यानी फॉर्मूला है। आपको सिंटेक्स को बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है सिंटेक्स, जो कि आप लोगों को क्या करना है, बिल्कुल याद रखना है। और करंट डेट को गेट करने के लिए हमारे पास एक शॉर्टकट की भी है, कंट्रोल प्लस सेमीकोलन, जिसको हमने फिर से रिपीट कर रही हूँ अभी, जो हमने नाउ फंक्शन में भी हमने इसको किया था। तो चलो हम यहाँ पे इसका एक प्रैक्टिकल करेंगे। और यहाँ पे मैंने एक एक्सेल का पेज खोला हुआ है जिसे हमने लास्ट टाइम किया था। तो इस, इसको मैं थोड़ा यहाँ पे इसको मॉडिफाई करती हूँ और यहाँ पे टुडे लिखती हूँ, TODAY Functions. तो चलो हम स्टार्ट करते हैं। हमें पता है कि एक्सेल में जो नाउ फंक्शन हम किस लिए यूज़ करते हैं, यानी करंट डेट को गेट करने के लिए, सिर्फ डेट को ही। Now function, sorry TODAY Function, TODAY Function ये क्या है, फंक्शन से जो ब्रैकेट क्लोज और ओपन को हम क्या कहते हैं, फंक्शन कहते हैं। TODAY Function हम किस लिए यूज़ करते हैं, TODAY Function या ये भी क्या है, एक फार्मूला है जो कि किसी भी फार्मूला को टाइप करने से पहले हमें क्या करना होता है, इक्वल साइन टाइप करना होता है, फिर इसके बाद टुडे लिखना होता है, to D A Y day, फिर इसके बाद ब्रैकेट ओपन ब्रैकेट क्लोज, फिर इसके बाद एंटर। आज का डेट क्या है हमारा, पंद्रह पाँच दो हज़ार इक्कीस है। यानी ये क्या है, अभी हमने यहाँ पे क्या ही किया, यानी फंक्शंस को यूज़ किया, TODAY Functions को। TODAY Function हम किस लिए यूज़ करते हैं, करंट डेट को गेट करने के लिए। हमने आप लोगों को इसको, इसकी जो थेरेटिकल पार्ट्स में, डिस्क्रिप्टिव पार्ट्स में आप लोगों को एक वीडियो में आप लोगों को बताया भी था सुबह। अभी इसका मैं अभी प्रैक्टिकल कर रही हूँ। तो मैं यहाँ पे शॉर्टकट की यूज़ करती हूँ। करंट डेट को यानी गेट करने के लिए हमारे पास एक शॉर्टकट की है जो कि कंट्रोल प्लस सेमीकोलन।
इससे क्या होता है, हमारी करंट डेट ही गेट होता है। आपको क्या करना है, कंट्रोल प्लस सेमी कोलन को याद रखना है करंट डेट को गेट करने के लिए। ये इसका क्या है, सिंटैक्स है। अगर आप लोगों को कोई आप लोगों को पूछेगा तो आपको सिर्फ यही ये चीज़ याद रखना है। तो today function, what is the functions of, what is the purpose of today functions, आप लोगों को कोई पूछेगा तो आपको to get the current date और उसको वो यानी वो उसका रिटर्न टाइप क्या होता है, वैलिड एक्सेल डेट, जो एक्सेल में जो वैलिड डेट है उस वो क्या करते हैं, गेट करते हैं। और उसका सिंटैक्स क्या है, इक्वल टुडे, फिर इसके बाद ब्रैकेट ओपन क्लोज, फिर इसके बाद एंटर लगाना है to get the current date, current date को गेट करने के लिए। और उसका शॉर्टकट की क्या है, कंट्रोल प्लस सेमी कोलन है। तो होप आप लोगों को ये चीज़ समझ में आया होगा। अगर नहीं आया है तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और व्हाट्सएप ग्रुप में भी आप लोग पूछ सकते हैं। अगर आप लोगों को किसी भी टॉपिक में डाउट हो तो आप लोग पूछ सकते हैं। आ, अभी भी आप लोगों के पास टाइम है, आप एग्ज़ाम से पहले आप जो भी आप लोगों को पूछना है आप लोग पूछ सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching, see you next video, see you very soon.